Good morning all of you. आज अपन अध्ययन करेंगे B.Com पार्ट फर्स्ट, सब्जेक्ट अपना Business Administration, व्यवसाय प्रशासन। उसमें पेपर फर्स्ट है बिजनेस लॉ, व्यापारिक संनियम। इसके अंतर्गत आज अपना टॉपिक रहेगा अनुबंध, परिभाषा एवं आवश्यक तत्व। सर्वप्रथम अपन अनुबंध का अर्थ एवं परिभाषाएं जो विभिन्न न्यायाधीशों के द्वारा, विद्वानों के द्वारा एवं अधिनियम के अंतर्गत दी गई है, उनका अध्ययन करेंगे। अनुबंध को संविदा भी कहा जाता है। सामान्यतः दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच होने वाले वैध ठहराव या करार को ही अनुबंध कहते हैं। किंतु कानूनी पहलू पर ध्यान देने वाले लोग बद्ध करने वाले ठहराव को अनुबंध कहते हैं। बद्ध करने वाले ठहराव अर्थात अपन दूसरे शब्दों में यह भी स्पष्ट कर सकते हैं कि प्रत्येक ऐसा ठहराव जो पक्षकारों के वैधानिक दायित्व तथा अधिकार उत्पन्न करता है, अनुबंध कहलाता है। अनुबंध शब्द को अनेक विद्वानों ने भी परिभाषित किया है और भारतीय अनुबंध अधिनियम अठारह में भी परिभाषित किया गया है। सर्वप्रथम हम भारतीय अनुबंध अधिनियम में दी गई परिभाषा का ही उल्लेख करते हैं। भारतीय अनुबंध या संविदा अधिनियम अठारह के अनुसार अनुबंध एक ऐसा ठहराव है जो राजनियम द्वारा प्रवर्तनीय है। धारा टू उपधारा एच, धारा टू और उपधारा एच के अंतर्गत भारतीय अनुबंध अधिनियम को परिभाषित किया गया है और एक ही लाइन में स्पष्ट किया गया है कि प्रत्येक ऐसा अनुबंध या एक ऐसा ठहराव है जो राजनियम द्वारा प्रवर्तनीय है। इस परिभाषा का विश्लेषण करने से यह स्पष्ट होता है कि अनुबंध के लिए दो तत्वों का होना आवश्यक है। नंबर वन, ठहराव, एग्रीमेंट, तथा नंबर टू, वह ठहराव राजनियम या कानून द्वारा प्रवर्तनीय हो।
तो अपन यहाँ पर विश्लेषण इस परिभाषा का करें तो ये दोनों बातें स्पष्ट कर सकते हैं कि दो बातें अनुबंध के लिए होना आवश्यक है। नंबर वन, एग्रीमेंट, ठहराव, और नंबर टू, वह ठहराव राजनियम या कानून द्वारा प्रवर्तनीय होना चाहिए। अगर सूत्र के रूप में, फॉर्मूले के रूप में अपन कहें तो अनुबंध इज इक्वल ठहराव प्लस प्रवर्तनीयता, इसको सूत्र के रूप में भी अपन यहाँ पर स्पष्ट कर सकते हैं। तो इस सूत्र के रूप में अगर स्पष्ट करें तो इसमें दो बातें अपने को स्पष्ट करनी होगी, ठहराव एग्रीमेंट और नंबर टू ठहराव की प्रवर्तनीयता। तो पहला ठहराव एग्रीमेंट किसे कहते हैं? प्रत्येक वचन या वचनों का प्रत्येक समूह है जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल का निर्माण करते या बनते हैं, कॉमा ठहराव कहलाता है। सरलतम शब्दों में अपन यदि स्पष्ट करें तो ठहराव वचनों के आदान प्रदान करने से उत्पन्न होता है। वचनों का आदान प्रदान करने हेतु एक पक्षकार प्रस्ताव करे तथा दूसरा पक्षकार अपनी सम्मति दे, अर्थात उसे स्वीकार करे। इस प्रकार सूत्र के रूप में अगर स्पष्ट करें, ठहराव को स्पष्ट करें तो ठहराव इज इक्वल प्रस्ताव प्लस प्रस्ताव ग्रहीता की सम्मति या स्वीकृति। दूसरा पॉइंट है ठहराव की प्रवर्तनीयता। प्रत्येक ठहराव अनुबंध नहीं होता है। आप इस बात को ध्यान रखेंगे हमेशा के लिए कि प्रत्येक ठहराव अनुबंध का रूप नहीं ले सकता है। कोई भी ठहराव तभी अनुबंध बनता है जबकि वह कानूनी रूप से प्रवर्तनीय हो, किंतु कोई भी ठहराव कानून से तभी प्रवर्तनित परिवर्तित करवाया जा सकता है जबकि उस ठहराव से पक्षकारों के कानूनी अधिकार तथा दायित्व उत्पन्न होते हों। किसी ठहराव के पक्षकारों के अधिकार दायित्व तभी उत्पन्न होते हैं जबकि उस ठहराव के पक्षकारों का इरादा आपसी वैधानिक संबंध स्थापित करना हो तथा उस ठहराव में वैध अनुबंध के सभी आवश्यक तत्व विद्यमान हों। वैध अनुबंध के सभी आवश्यक तत्वों का उल्लेख आगे अपन इसी अध्याय के अंतर्गत करेंगे। इसके बाद अपन अध्ययन करते हैं, कई विद्वानों न्यायाधीशों ने भी अनुबंध शब्द को परिभाषित किया है। उनमें अपन प्रमुख रूप से अध्ययन करते हैं न्यायमूर्ति सामंड के अनुसार अनुबंध एक ऐसा ठहराव है जो पक्षकारों के मध्य दायित्व उत्पन्न करता है तथा उनकी व्याख्या भी करता है।
इसी प्रकार विभिन्न न्यायाधीशों ने बहुत सारी परिभाषाएँ दी गई है और इसके आधार पर अपन निष्कर्ष के रूप में यह कह सकते हैं कि अनुबंध एक व्यापक शब्द है। हम भी इस व्यापक शब्द की ऐसी परिभाषा करने का प्रयास करते हैं जिसमें अनुबंध के सभी आवश्यक लक्षणों का समावेश हो सके। अर्थात सारांश के रूप में, निष्कर्ष के रूप में अपन यह परिभाषित कर सकते हैं कि अनुबंध अनुबंध करने की क्षमता रखने वाले दो या अधिक व्यक्तियों के बीच एक ऐसा वैध ठहराव है जो किसी कार्य को करने या न करने के प्रस्ताव की स्वेच्छा से स्वीकृति देने से उत्पन्न होता है। ऐसे ठहराव में सामान्यतः प्रतिफल भी पाया जाता है। इसके परिणाम स्वरूप पक्षकारों के आपसी अधिकार एवं दायित्व उत्पन्न होते हैं, जिन्हें कानूनी रूप से प्रवर्तित करवाया जा सकता है। वस्तुतः अनुबंध के लिए ठहराव होना परम आवश्यक माना गया है, परंतु यदि ठहराव प्रवर्तनीय नहीं हो तो वह ठहराव कभी भी अनुबंध नहीं बन सकता है। अतः अनुबंध के लिए ठहराव की प्रवर्तनीयता एक प्राथमिक आवश्यकता है। ठहराव में प्रवर्तनीयता तभी उत्पन्न होती है जबकि उस ठहराव में वैध अनुबंध के सभी आवश्यक लक्षण विद्यमान होते हैं। इसके बाद अपन एक और परिभाषा का अध्ययन करते हैं। न्यायाधीश लीक के शब्दों में अनुबंध वैधानिक होने की पुष्टि से एक ऐसा ठहराव है जिसके द्वारा एक पक्षकार कुछ निष्पादन करने के लिए बाध्य होगा, जिसे प्रवर्तित करवाने के लिए दूसरे पक्षकार को वैधानिक अधिकार होगा। यह परिभाषा भी अपने आप में पूर्ण मानी गई है, स्पष्ट मानी गई है। एक परिभाषा और दी गई है ब्लैक स्टोन के शब्दों में, अनुबंध किसी विशेष कार्य को करने अथवा नहीं करने का ठहराव है जिसमें पर्याप्त प्रतिफल होता है। यह बहुत ही सरल शब्दों में ब्लैक स्टोन ने कहा है कि अनुबंध में सामान्यतः किसी कार्य को करने या न करने का ठहराव माना जाता है जिसमें पर्याप्त प्रतिफल होता है। तो यहाँ पे अपन इस परिभाषा के आधार पे कह सकते हैं कि अनुबंध में किसी कार्य को करने का ही ठहराव होना आवश्यक नहीं है, बल्कि किसी कार्य से विरत रहने या किसी कार्य को नहीं करने का ठहराव भी हो सकता है।
इस आधार पर अपन यहाँ पर इतना स्पष्ट कर सकते हैं कि अनुबंध एक ऐसा ठहराव है जो राजनियम द्वारा प्रवर्तनीय हो सकता है।